Bollywood कलाकार रणवीर सिंह की हालिया रिलीज फिल्म 83 को क्रिटिक्स से शानदार रिस्पांस मिला, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। 83 से मेकर्स को अच्छी कमाई की उम्मीद थी, लेकिन ये कोरोना और खराब प्रमोशन की वजह से सिनेमाघरों में अच्छे नंबर्स दर्ज नहीं करा पा रही है। फिल्म 83 के खराब प्रदर्शन का असर रणवीर सिंह और कबीर खान की अगली फिल्म पर भी पड़ता दिखाई पड़ रहा है। कुछ दिनों पहले ऐसा सुनने में आया था कि 83 के बाद रणवीर सिंह और कबीर खान एक नई फिल्म के लिए हाथ मिलाने वाले हैं, लेकिन ऐसा होता अब नहीं दिख रहा है। Bollywood लाइफ के रिपोर्टर रसेल डिसिल्वा को इंडस्ट्री से जुड़े एक सूत्र ने बताया कि फिल्म 83 के बाद रणवीर सिंह, कबीर खान और साजिद नाडियाडवाला मिलकर एक और फिल्म बनाने वाले थे, लेकिन अब ये तिकड़ी साथ आने से डर रही है। असल में 83 के फ्लॉप होने के बाद साजिद नाडियाडवाला रणवीर सिंह और कबीर खान की फिल्म से हाथ पीछे खींचने की सोच रहे हैं, क्योंकि 83 के निर्माताओं को भारी नुकसान हुआ है। साजिद नाडियाडवाला को 83 से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद थी, लेकिन भारी नुकसान के बाद वो सोच रहे हैं कि इस डायरेक्टर एक्टर की जोड़ी पर दोबारा दाव खेला जाए या नहीं। साजिद नाडियाडवाला इंडस्ट्री को हिट फिल्में देने के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने बीते सालों में सुपरहिट फिल्में देकर यशराज और धर्मा प्रोडक्शंस को पीछे कर दिया है। 83 की असफलता के बाद साजिद नाडियाडवाला ऐसे किसी प्रोजेक्ट में हाथ डालने से डर रहे हैं जिसके सिनेमा घरों में चलने के चांसेस कम हो। फिल्म 83 साल उन्नीस सौ तिरासी में हुए क्रिकेट वर्ल्ड कप पर आधारित फिल्म थी, जिसे डायरेक्टर कबीर खान ने बनाया है। इस फिल्म में रणवीर सिंह के साथ दीपिका भी हैं, जिन्होंने क्रिकेटर कपिल देव की पत्नी का किरदार निभाया था। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।